Hello everyone, welcome to logic Pathshala channel. हमारा आज का टॉपिक रहेगा बुक्स और उनके ऑथर्स। सो, आज हम क्या देखेंगे, जो भी बुक्स आई हैं रिसेंटली उनके ऑथर्स और कुछ बुक्स को हम रिवाइज़ करेंगे जो हम पहले भी कर चुके हैं। इस लेक्चर का PDF आपको टेलीग्राम में मिल जाएगा, जिसका कि लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया गया है। और अगर आपको हमारी वीडियोस हेल्पफुल लगती हैं तो इसे शेयर करें और चैनल पर अगर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर करें। So let's begin the session. सबसे पहले बात करते हैं the Indian story. तो इसे किसने लिखा है? तो वे लिखा है बिमल जलन ने। Next one is listen to your heart the London adventure. तो इसको लिखा गया है रस्किन बॉन्ड के द्वारा। अब हम इसे याद कैसे रखेंगे? तो देखिए, जब भी हम एडवेंचर करते हैं तो एडवेंचर में क्या होता है, रस्किन से लेंगे आप रिस्क, तो आप इसे ऐसे याद रख सकते हैं। और देखिए, जिसको ट्रिक्स चाहिए वह ट्रिक्स के थ्रू इसे याद कर सकता है, और जिन्हें ऐसे ही याद रहती हैं बुक्स तो वह अच्छी बात है। Next is a place called home. तो इसको लिखा गया है प्रीति शिनॉय के द्वारा। इसे हम याद कैसे करेंगे? देखिए, होम के अंदर क्या होनी चाहिए? प्रीत। तो हर एक मेंबर के साथ क्या होना चाहिए? तुम्हारी प्रीत होनी चाहिए। तो आप इसे ऐसे एसोसिएट कर सकते हैं। Next one is the struggle for police reforms in India. तो इसको लिखा गया है किसके द्वारा? प्रकाश सिंह के द्वारा। इसे हम याद कैसे करेंगे? तो इसे आप याद करेंगे, देखिए जब पुलिस में रिफॉर्म आएंगे, चेंजेस आएंगे, तो क्या होगा? देश में प्रकाश आएगा, ठीक है। नेक्स्ट वन is, अब इस बुक को रिलीज़ किया गया है एम वेंकैया नायडू जी के द्वारा, ठीक है, जो कि हमारे वाइस प्रेसिडेंट हैं। Next one is leaders, politicians, citizens, 50 figures who influenced India's politics. तो इसको किसके द्वारा लिखा गया है? तो ये लिखा गया है रशीद किडवाई के द्वारा। Next one is not just a night watchman, my innings in the BCCI. तो ये लिखी गई है विनोद राय जी के द्वारा। Next is Chinese spies from chairman Mao to Xi Jinping. तो इसको लिखा गया है रोजर फेलिगोट के द्वारा। इसे हम याद कैसे करेंगे? तो आप स्पाई क्या होता है? जासूस। तो हम स्पाई से बनाएंगे स्पाइस। स्पाइसेस क्या होते हैं? मिर्च मसाले। तो उन्हें रोज नहीं खाया जाता, तो रोजर से लेंगे आप रोज, तो आप इसे ऐसे एसोसिएट कर सकते हैं। Next one is the boy who wrote a constitution, a play for children on human rights. तो इसका रहेगा राजेश तलवार। इसे हम कैसे याद करेंगे? देखिए, कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर क्या लिखा गया है, हर चीज़ के बारे में लिखा गया है, इवन वॉर के बारे में भी बताया गया है कि वॉर के टाइम पे कौन सी इमरजेंसी लगाई जाएगी। तो आप इसे ऐसे एसोसिएट कर सकते हैं।
Next one is hear yourself, तो इसके ऑथर हैं प्रेम रावत। इसे हम याद कैसे रख सकते हैं? तो देखिए, हेयर योरसेल्फ मतलब जब खुद की सुनना, तो कहते हैं ना जब हम खुद की सुने तो हम बहुत प्रेम से अपनी बातों को सुनते हैं। Next one is the Maverick effect, तो इसको लिखा गया है हरीश मेहता के द्वारा। Next one is the great tech game shaping geopolitics and destinies of nation, तो इसको लिखा गया है किसके द्वारा? अनिरुद्ध सूरी के द्वारा। Next one is the founders, the story of PayPal and the entrepreneur who shaped Silicon Valley, तो इसको लिखा गया है जिमी सोनी के द्वारा। इसे कैसे याद कर सकते हैं? तो पेपल से लेंगे आप पे, तो पे हम कहाँ करते हैं? यहाँ से जिमी से लेंगे आप जिम, ठीक है। तो जिम जो है उसमें हम क्या करते हैं? पे करते हैं, तो आप इसे ऐसे एसोसिएट कर सकते हैं। Next one is a history of Sriniketan Rabindranath Tagore pioneering work in rural construction, तो इसका आंसर रहेगा उमा दास गुप्ता, तो इन्होंने ये बुक लिखी है। Next one is a nation to protect, तो इसको लिखा गया है प्रियम गांधी मोदी के द्वारा। तो इसे हम कैसे याद कर सकते हैं? नेशन को प्रोटेक्ट किसने किया था? गांधी जी ने। और इस टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? तो वे हैं मोदी, तो आप इसे ऐसे एसोसिएट कर सकते हैं। Next one is dignity in a digital age making tech work for all of us, तो इसका क्या रहेगा? तो इसके ऑथर हैं Ro Khanna. Next one is humane how the US abandoned peace and reinvented war, तो इसका रहेंगे सैमुअल मोइन, तो ये इन्होंने लिखी है। Next one is how to prevent the next pandemic, तो ये लिखी गई है बिल गेट्स के द्वारा। इसे याद कैसे कर सकते हैं? प्रिवेंट मतलब रोकना, जब किसी चीज़ को रोकना हो तो हम क्या करते हैं? गेट बंद कर देते हैं, तो आप इसे ऐसे एसोसिएट कर सकते हैं। Next one is India Africa relations changing horizons, तो इसका रहेंगे author Rajiv Bhatia. Next one is Atal Bihari Vajpayee, तो इनके ऑथर हैं सागरिका घोष। गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा, तो इसके ऑथर हैं नवदीप सिंह गिल। जो आपके नीरज चोपड़ा हैं ये कौन सी गेम के साथ एसोसिएटेड हैं, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। और इस बुक के जो ऑथर हैं उनका नाम है नवदीप सिंह गिल, ठीक है। Next one is India that is Bharat coloniality civilization constitution, तो इसके ऑथर हैं J Sai Deepak. Next one is operation Khatma, तो इसके ऑथर कौन है? R C Ganju and Ashwini Bhatnagar. तो इसे कैसे याद कर सकते हैं? तो इसे आप याद रख सकते हैं, खात्मा मतलब ख़त्म करना, तो जब हम किसी चीज़ को ख़त्म करते हैं तो क्या होती है उसके बाद? विन, आपकी जीत होती है, तो आप इसे ऐसे एसोसिएट कर सकते हैं। Next one is democracy politics and governance, तो ये किसके द्वारा लिखी गई है? डॉक्टर ए सूर्य प्रकाश के द्वारा। इसे हम कैसे याद कर सकते हैं? देखिए, अगर गवर्नेंस अच्छी होगी, पॉलिटिक्स अच्छी होगी, तो हमें एक सूर्य, एक किरण देखने को मिलेगी, तो ये आप इसे ऐसे एसोसिएट कर सकते हैं और इसको रिलीज़ किया गया है वेंकैया नायडू जी के द्वारा। Next one is the Ambuja story, how a group of ordinary man created an extraordinary company. तो इसके ऑथर हैं Narottam Sekhsaria. Next one is 1971 charge of Gorkhas and other stories. तो इसके ऑथर हैं Rachna Bisht Rawat. Next one is public service ethics. तो इसके ऑथर हैं प्रभात कुमार। इसे हम कैसे याद कर सकते हैं? देखिए, अगर आपके एथिक्स अच्छे हैं तो आप किस इंसान में अच्छे एथिक्स होते हैं जो प्रभात के टाइम पे उठता है, मतलब अर्ली मॉर्निंग। तो ये सिर्फ जस्ट याद करने के लिए आपको मैं एसोसिएट करवा रही हूँ, ठीक है। Next one is the midway battle Modi's roller coaster second term. तो इसका आंसर, इसके ऑथर हैं गौतम चिंतामणि। तो देखिए, जब हम रोलर कोस्टर की बात करते हैं तो रोलर कोस्टर एक तरह का क्या है, तूफान हम इसे बोल सकते हैं ना। तो क्या होता है, जब ज़िंदगी में तूफान आए तो हर किसी को क्या होती है, चिंता होती है। तो आप इसे ऐसे एसोसिएट कर सकते हैं, ठीक है। Vice president of India M Venkaiah Naidu ji ने इस बुक को लॉन्च किया है। Next one is at home in the universe. तो इसके ऑथर कौन है, Bala Krishna Mathur. Watershed how we destroyed India's water and how we can save it. तो इसके ऑथर हैं Mridula Ramesh. Next one is pride prejudice and punditry. तो इसके ऑथर हैं doctor Shashi Tharoor. Next one is Raj Kapoor the master at work. तो इसके ऑथर हैं Rahul Rawail. Rewinding of first 25 years of ministry of electronics and IT. तो इसके ऑथर हैं S S Oberoi. Next one is the monk who transformed UP, how Yogi Adityanath changed UP वाला भैया abuse to a badge of honour. तो इसके ऑथर हैं Shantanu Gupta. Next one is India's ancient legacy of wellness. तो इसके ऑथर हैं डॉक्टर रेखा चौधरी। बैचलर डैड के ऑथर कौन है, तुषार कपूर। इसे हम कैसे याद कर सकते हैं? तो जो डैड हैं वह अपने बच्चे को क्या कहते हैं, कभी भी हार मत मानो, ठीक है। यहाँ से लेंगे हार और यहाँ से लेंगे dad. Next one is Kashmir the quest for peace in a troubled land. तो इसके ऑथर हैं निर्मल चंदर। तो देखिए यहाँ पे क्या है, पीस की बात कर रहे हैं तो पीस में क्या रहेगा, निर्मलता, ठीक है। तो आप इसे ऐसे एसोसिएट कर सकते हैं। Next one is the Modi gambit decoding Modi 2.0। तो इसके ऑथर हैं Sanju Verma. Next one is doctor V L Dutt glimpse of a pioneer's life journey. तो इसके ऑथर हैं V L Indira Datta. Vice president of India M Venkaiah Naidu ने इस बुक को क्या किया है, लॉन्च किया गया है इनके द्वारा।
Next one is Mamta beyond 2021, तो इसकी ऑथर है जयंत घोषाल। इसे हम कैसे याद करेंगे? तो ममता से लेंगे आप माँ, और माँ का हम सम्मान करते हैं कैसे, उन्हें जय करके, तो आप इसे ऐसे एसोसिएट कर सकते हैं। Next one is Gandhi's assassination the making of Nathuram Godse and his idea of India, तो इसके ऑथर हैं Dhirendra Jha. Now moving ahead, Indomitable a working women note on life work and leadership the autobiography of, तो किसकी ऑटोबायोग्राफी है इनडोमिटेबल? तो ये है अरुंधति भट्टाचार्य की। याद कैसे रखेंगे? देखिए जो लेडीज़ होती हैं वे क्या हर काम को क्या करती हैं, वर्क, वर्क भी करती हैं और साथ में लीडरशिप में भी आगे रहती हैं और हर काम को रन मतलब भाग भाग के करती हैं, तो आप इसे ऐसे एसोसिएट कर सकते हैं, मतलब हर चीज़ को बहुत अच्छे से मैनेज करती हैं, ठीक है, चाहे प्रोफेशनल लाइफ हो चाहे उनकी पर्सनल लाइफ हो। Next one is Bose the untold story of an inconvenient nationalist, तो इसके आंसर रहेगा ऑथर हैं चंद्रचूड़ घोष। तो इसे याद कैसे कर सकते हैं, यहाँ से बोस है और यहाँ से क्या है घोष, तो एक राइम बन रही है। Next one is the legend of Birsa Munda authored by, तो किनकी लिखी गई है ये बुक, किसके द्वारा? Tuhin A Sinha and co authored by Ankita Verma. Next one is the ten trillion dollar dream, तो ये लिखी गई है सुभाष गर्ग के द्वारा। Next one is doctor V L Dutt glimpse of a pioneer's life journey, तो इसके ऑथर हैं doctor V L Indira Dutt. Next one is the Modi gambit, तो ये रिपीट हो गई है, संजू वर्मा के द्वारा लिखी गई है। Next one is the winning formula for success, तो इसे लिखा किसके द्वारा किया गया है लॉन्च, आई I S M के द्वारा। नेक्स्ट वन इज लोकतंत्र के स्वर, तो देखिए लोकतंत्र के स्वर के किसके द्वारा रिलीज की गई है, धर्मेंद्र प्रधान के द्वारा। नेक्स्ट वन इज भारतीय संविधान अनकही कहानी, तो ये लिखी गई है राम बहादुर राय के द्वारा। Next one is Gautam Adani the man who changed India, तो इसके ऑथर हैं आर एन भास्कर। अष्टांग योग, तो इसके ऑथर हैं डॉक्टर सोनू फोगट। इसे याद कैसे रखेंगे? तो देखिए योग करने से हमें डॉक्टर के पास नहीं जाना पड़ता, तो हमें फोगट में डॉक्टर के पास नहीं जाना पड़ता अगर हम डेली योग करें, तो आप इसे ऐसे एसोसिएट कर सकते हैं। The life and times of George Fernandes, तो इसके ऑथर हैं Rahul Ramagundam. Next one is John Lang wanderer of Hindustan, slanderer of Hindustani, lawyer for the Rani, तो इसके ऑथर हैं Amit Ranjan. Next one, next one is the sage with two horns unusual tale from mythology, तो इसके ऑथर कौन है, सुधा मूर्ति। इसे हम कैसे याद कर सकते हैं? तो देखिए सेज हम किसे कहते हैं, तो सेज बेसिकली क्या होता है, एक काम इंसान होता है, या फिर जिसे कह ले जिसे मतलब बहुत विजडम होती है जिसके अंदर, ठीक है, समझदारी होती है। तो हम इसे कैसे एसोसिएट कर सकते हैं? तो इसे आप एसोसिएट कर सकते हैं, देखिए जो सेज इंसान होता है वह क्या होता है, उसे हर चीज़ की सुध-बुध होती है। तो आप इसे ऐसे एसोसिएट कर सकते हैं याद करने के लिए। Next one is not just cricket a reporter's journey. तो इसके कौन रहेंगे author? Pradeep magazine. Next one is the cinema of Satyajit Ray. तो इसके ऑथर हैं Bhaskar Chattopadhyay. An economist at home and abroad a personal journey. तो इसके ऑथर हैं Shankar Acharya. Modern India for civil services and other competitive examinations. तो इसकी ऑथर हैं Poonam Dalal Dahiya. Finding a straight line between twist and turns. तो इसके ऑथर हैं Aseem Chawla. Sunrise over Ayodhya nationhood in our times. तो इसके ऑथर हैं Salman Khurshid. Next one is Nehru the debates that defined India. तो इसके ऑथर हैं त्रि-, Tripur Daman Singh and Adil Hussain. Next one is unshackling India. तो इसके ऑथर हैं Ajay Chibber and Salman Anees Soz. Force in statecraft. तो इसके ऑथर हैं doctor Ajay Kumar. Next one is the disruptor how Vishwanath Pratap Singh shook India. तो इसके ऑथर हैं देव आशीष मुखर्जी। लाल सलाम अ नोवेल। तो ये नॉवल है, तो ये किसके द्वारा किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये लिखी गई है स्मृति ईरानी के द्वारा। तो इसे हम कैसे याद रख सकते हैं? तो आप इसे याद कर सकते हैं, देखिए जब हम क्या इस सलामी दी जाती है ना, जब कोई मृत किसी की मृत्यु हो जाए, तो आप इसे ऐसे एसोसिएट कर सकते हैं। Next one is Shrimad Ramayan. तो इसके कौन है ऑथर? शशि किरण आचार्य, ठीक है। Next one is India versus UK the story of an unprecedented diplomatic win. तो इसके ऑथर हैं सैयद अक-, सैयद अकबरुद्दीन, ठीक है। Next one is cooking to save your life. तो इसके ऑथर कौन है? अभिजीत बैनर्जी। इसे हम कैसे याद कर सकते हैं? देखिए कुकिंग लेंगे आप यहाँ से और यहाँ से लेंगे अभिजीत। तो आपने एक प्रोग्राम देखा होगा मास्टर शेफ, तो उसमें क्या होता है, जैसे ही वे खाना बनाते हैं वैसे ही उनमें वो घोषित कर देते हैं ना कि इसकी जीत हो गई है, ये वाला कंटेस्ट, ये वाला कंटेस्टेंट जीत गया है। तो अभी कुक करेंगे और साथ ही उनको जीत बता देते हैं कि किसकी जीत हुई है। तो अभी जीत, तो ये आप इसे ऐसे एसोसिएट कर सकते हैं, ठीक है। Next one is resolved United Nation in a divided world. तो इसके ऑथर हैं Ban Ki Moon. Next one is conversation India's leading art historian engages with 101 themes and more. तो इसके ऑथर हैं ब्रिजेंद्र नाथ गोस्वामी। तो देखिए जब हम हिस्ट्री की बात करते हैं तो हिस्ट्री पढ़ने के लिए हमें स्वामी के पास जाना पड़ता है, तो आप इसे ऐसे याद रख सकते हैं, ठीक है।
Next one is contested lands India China and the boundary dispute, तो इसके ऑथर हैं Maroof Raza. Next one is Bangladesh liberation at 50 years Bijoy with synergy India Pakistan war 1971, तो इसके रहेंगे एम एम नरावाने, ठीक है। Next one is Indian inning the journey of Indian cricket from 1947, तो ये इनके ऑथर हैं Ayaz Memon. Next one is democracy politics and governance, तो इसके ऑथर हैं डॉक्टर ए सूर्य प्रकाश, तो ये हम पहले भी कर चुके हैं। Next one is rewinding the first 25 years of MeitY, तो ये इसके ऑथर हैं एस एस ओबरॉय। गांधी टोपी गवर्नर, तो इसके ऑथर हैं डॉक्टर यारलग लक्ष्मी प्रसाद। तो यहाँ पे हमारा ये आज का सेशन ख़त्म होता है। आई होप आपको ये सेशन अच्छा लगा हो। Thank you so much for watching this session.